इरशाद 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 करने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि चुनाव आयोग के प्रमुख श्री राजीव कुमार फिर से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जनता को शायरी सुनाने वाले हैं। जी हाँ, जब जब उनसे गंभीर सवाल पूछे जाते हैं तो माननीय राजीव कुमार जी शायरी सुनाने का काम करते हैं और शायरी बहुत अच्छे अंदाज में सुनाते हैं, क्योंकि जनता के मुद्दों पर ना उन्हें बात करनी है, ना बहस करनी है और ना ही सवालों के जवाब देने हैं। आप देखेंगे लगातार 4 जून के बाद फिर से एक्शन में आ गया चुनाव आयोग। चुनाव आयोग 3 बजे आज देश की राजधानी दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला है। सोचिए, लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चाओं में बना रहा जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का 400 पार का नारा चर्चाओं में था, उसी तरीके से चुनाव आयोग के साथ साथ चुनाव आयोग के प्रमुख राजीव कुमार की भी शायरियां चर्चाओं में थी। जी हां, आज देश की राजधानी में फिर से चुनाव आयोग के प्रमुख प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। सुनने में आ रहा है सूत्रों के हवाले से कि 4 राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखें घोषित होने वाली हैं, लेकिन एक सवाल तो बनता है जनाब कि क्या आप आचार संहिता की धज्जियां उड़ाने के लिए फिर से तैयार हैं या वाकई में आप न्यूट्रल तरीके से चुनाव कराएंगे? क्योंकि जब जब आपसे सवाल पूछा जाता है आप पार्टी और जाति देखकर एक्शन मोड में आते हैं। आप विपक्षी नेताओं की हेलीकॉप्टर की जांच कराते हैं, आप विपक्षी नेताओं की जांच कराते हैं, विपक्षी नेताओं पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, विपक्षी नेताओं को नोटिस जारी करता है चुनाव आयोग कि आपको आचार संहिता की धज्जियां नहीं उड़ानी। वहीं देश के प्रधानमंत्री मंगलसूत्र से लेके मुजरा तक मंचों से कर देते हैं और उसके अलावा मजार, मुसलमान, मटन तक ले आते हैं। और सोचिए, मणिपुर पर मुंह नहीं खोलते, इस पर चुनाव आयोग कुछ नहीं कहता। लेकिन चुनाव आयोग आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके फिर से शायरी सुनाने के मूड में है। लगता है काफी दिन हो गए राजीव कुमार इलेक्शन कमीशन के चीफ जो हैं वो फिर से पुराने अंदाज में जनता को संबोधित करेंगे। न जाने क्या नई शायरी लेकर आएंगे, लेकिन जनता जो सवाल पूछना चाहती है, जनता जो आरोप लगा रही है ईवीएम को लेके, चुनावी गड़बड़ियों को लेके, इस पर वो बात क्यों नहीं करते, इस पर मुंह क्यों नहीं खोलते, उस पर क्यों शायरी नहीं करते। तमाम लोग सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि चुनाव आयोग आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके शायरी सुनाएगा या फिर वाकई में गंभीरता के साथ विधानसभा चुनाव की तारीखों को घोषित करेगा। चुनाव आयोग आज हरियाणा और जम्मू कश्मीर में होने वाले विधानसभा चुनावों की तारीखों का ऐलान करेगा। 370 हटने के बाद पहली बार जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव होंगे। ब्रेकिंग न्यूज है, तीन बजे देश की राजधानी दिल्ली में चुनाव आयोग आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा और उस पर अखिलेश यादव का बयान सोचिए सियासी भूचाल ले आया है। सियासी भूचाल इसलिए कि अखिलेश यादव ने कहा कि उपचुनाव रहे या विधानसभा चुनाव, हम भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ कर देंगे। जब भी उपचुनाव होंगे समाजवादी पार्टी भाजपा को हराएगी। भाजपा की सरकार जिस तरह से मनमर्जी के अधिकारियों को पोस्टिंग उपचुनाव वाले क्षेत्र में कर रही है, उसकी शिकायत चुनाव आयोग से समाजवादी पार्टी करेगी। सोचिए, विपक्षी नेता लगातार चुनाव आयोग को सवाल पूछने का काम कर रहे थे। चुनाव आयोग को भी सवालों के घेरे में लिया जा रहा था, लेकिन चुनाव आयोग बार-बार शायराना अंदाज में कह रहा था कि हम तो ईमानदारी से चुनाव कराते हैं, हम तो न्यूट्रल तरीके से चुनाव कराते हैं, ये सिर्फ अफवाहें हैं, अफवाहों पे ध्यान नहीं देना चाहिए। जम्मू कश्मीर में बजेगा चुनावी बिगुल, आज तीन बजे चुनाव आयोग करेगा तारीखों का ऐलान। चुनाव आयोग आज दोपहर करेगा विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान। और कांग्रेस ने कहा, प्रधानमंत्री ने कल राष्ट्रीय एक चुनाव की बात कही थी, यानी वन नेशन वन इलेक्शन की, और मुझे उम्मीद है कि सभी राज्यों की तारीख एक ही दिन होगी, एक ही डेट पर घोषणा की जाएगी। जिस तरीके से लोकसभा चुनाव को सात चरणों में किया गया, सोचिए चार राज्यों के चुनाव की तारीखों पर लोग आशंका जता रहे हैं और चुनाव आयोग से पहले से ही सवाल दागे जा रहे हैं, क्या पाची को देखकर तारीखों का ऐलान किया जाएगा। चुनाव आयोग आज दोपहर तीन बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, जिसमें विधानसभा चुनावों के कार्यक्रमों की घोषणा की जाएगी। आज दोपहर तीन बजे तारीखों का ऐलान होगा। सोचिए, लग जाएगी आचार संहिता, तारीखों पर टिकी राजनेताओं की निगाहें। आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता, अभिनेता, प्रवक्ताओं से लेके किस तरीके से आचार्य संहिता की धज्जियां उड़ा रहे थे, प्रभु राम के नाम पर राजनीति कर रहे थे, प्रभु ना राम की तस्वीरें लेकर वोट बैंक बटोरने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन आचार्य संहिता पर चुनाव आयोग के प्रमुख राजीव कुमार ने मुंह नहीं खोला। वो बार-बार आए, बार-बार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बार-बार जनता को शायरी सुनाकर चले गए। ऐसा ही कुछ फिर से होने वाला है। सोचिए किस तरीके से चुनाव आयोग का भरोसा खत्म हो गया है। चुनाव आयोग भी अब सवालों के घेरे में है। तीन बजे चुनाव आयोग की प्रेस वार्ता, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा चुनाव की घोषणा होती है तो हम तैयार हैं। किसी और जानकारी के लिए प्रेस वार्ता तीन बजे का समय बताएगा। उचाना विधानसभा में चुनाव लड़ने पर बोले दुष्यंत चौटाला कि हमें कोई शक नहीं।
इनेलो गठबंधन के साथ हरियाणा में बीएसपी पार्टी चुनावी मैदान में है। आकाश आनंद लगातार रैलियां कर रहे हैं और ऐसे में अखिलेश यादव ने भारतीय जनता पार्टी का विधानसभा चुनाव में सुपड़ा साफ करने की बात कह दी है। समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि जब भी उपचुनाव होंगे समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी को हराएगी। ये अधिकारियों के माध्यम से चुनाव जीतना चाहते हैं, अधिकारियों को हटाना, अधिकारियों की पोस्टिंग करना भारतीय जनता पार्टी की करारी हार है। चुनाव आयोग आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चार राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा करने वाला है। हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड, जम्मू कश्मीर, यूपी में 10 विधानसभा सीटों पर होगा उपचुनाव। तो तमाम लोगों की चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर निगाहें टिकी हुई हैं। जम्मू कश्मीर समेत चार राज्यों में चुनाव तारीखों का ऐलान होगा। तीन बजे इलेक्शन कमीशन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा और 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर में 30 सितंबर से पहले वोटिंग कराने का खबरें हमारे सामने आ रही हैं। चुनाव आयोग आज तीन बजे नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड के आगामी विधानसभा चुनावों की तारीखों को घोषणा करेगा। ये चुनाव गतिविधियों को बढ़ने और विधानसभाओं के मौजूदा कार्यकाल के समाप्त होने के करीब होने के बीच में किया जा रहा है। मतदानों की तारीख और तैयारी के प्रमुख विवरणों के लिए बने रहें। यूपी के उपचुनाव से पहले अफसरों की जाति धर्म देखकर होगी पोस्टिंग। क्या ऐसा करना ठीक है? क्या चुनाव आयोग इस पर संज्ञान लेगा? क्या ब्यूरोक्रेट एसोसिएशन कोई संज्ञान लेगा? ऐसा इन उपचुनावों में भाजपा इतनी गंभीरता से क्यों ले रही है? क्योंकि देश के प्रधानमंत्री को तो अपने 10 सालों के कार्यकाल पर बड़ा ही नाज था, बड़ा ही कॉन्फिडेंट था, सीना ठोक कर कह रहे थे कि अब की बार 400 पार। लेकिन सोचिए उपचुनावों से पहले गड़बड़ियों की खबरें सामने आने लगी। सोचिए जगह जगह ईवीएम की गड़बड़ियां पकड़ी गई, कैसे चुनावी धांधली कर कर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सरकार बनाई और वैसी ही खबरें उपचुनाव के दौरान आने वाली हैं। इलेक्शन कमीशन को गंभीरता से इलेक्शन कराना चाहिए और जनता के विपक्षी नेताओं के सवाल पर गंभीरतापूर्ण सोचना चाहिए, क्योंकि ये आपका शायरी सुनाने का माहौल नहीं, ये मुशायरा नहीं, देश के लोकतंत्र को बचाने की बात है, देश के संविधान को बचाने की बात है, देश की डेमोक्रेसी पर हमला करने की बात है। आपको भारतीय जनता पार्टी का साथ नहीं बल्कि संविधान का साथ देना चाहिए। जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव का इंतजार खत्म, गृह मंत्रालय बैठक में प्लान तैयार। चुनाव आयोग की तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों की घोषणा करेगा। हरियाणा विधानसभा चुनाव का ऐलान हो सकता है, जबकि महाराष्ट्र झारखंड विधानसभा चुनाव का ऐलान बाद में होगा। तो सोचिए देश की राजधानी में आज चुनाव आयोग के प्रमुख राजीव कुमार फिर से शायरी सुनाएंगे या गंभीरतापूर्ण स्टेटमेंट जारी करेंगे। फिलहाल तो उपचुनाव की तारीखों को लेकर तमाम देश भर की निगाहें टिकी हुई हैं, लेकिन सोचिए राजीव कुमार जब जब आए हैं एक नई शायरी के साथ जनता के सामने आए हैं, क्योंकि उन्हें सवालों से बचना बखूबी आता है। इस वीडियो पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और इलेक्शन कमीशन की ईमानदारी पर आप लोग क्या सोचते हैं इस पर भी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।